Hello everyone, this is Dr S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. आज इस सेशन में हम हम Biotechnology डिस्कस करेंगे। कोशिश करेंगे कि इसे 20 या 30 मिनट के अंदर अंदर कंप्लीट कर सकें। अभी तक इस चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो do Subscribe और इस ऑल बेल आइकन में ऑल सेट कर लीजिए ताकि आप एक भी सेशन मिस ना करें। जो भी आज मैं पढ़ाऊँगा इसे मैं नोट्स, हैंड रिटन नोट्स आपको टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल करा दूंगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। मैं अनअकैडमी पे हर दिन सुबह नौ बजे हाई स्कोरिंग चैप्टर डिस्कस करता हूँ और आठ बजे अनअकैडमी के ऊपर फ्री में मॉक टेस्ट डिस्कस करता हूँ, पीवाईक्यू पे डिस्कस करता हूँ। अगर आप और बेहतर करना चाहते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो को बेहतर बनाना चाहते हैं तो इंडिया के बेस्ट टीम से आप जुड़ सकते हैं। NEET 2023 के मेरे बैच चल रहे हैं। कोड में Dr S K Singh आपको डालना है ताकि आप जो हैं सारे के सारे चीज़ को अवेल कर सकते हैं। दस परसेंट का डिस्काउंट हो सकता है और सौ प्रतिशत मेरे गाइडेंस में आ सकते हैं। तो Biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस की शुरुआत करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ के। तो Biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस जो होता है, right, principle and process. So biotechnology deal with the technique using the live organism. जितने भी लाइव ऑर्गेनिज्म है उसमें हम लोग डील करते हैं और उस लाइव ऑर्गेनिज्म की प्रोडक्ट को आ, हम अपने ह्यूमन वेलफेयर के लिए यूज़ करते हैं, हम अपने लिए यूज़ करते हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इससे फ़ायदा उठा सकें। It is the integration of natural science and organism cells part there for the molecular analogues to product and services. तो ये पूरा एक Biotechnology एक रिसेंट साइंस है, मॉडर्न साइंस है और ये इंटीग्रेशन है, फिजिक्स का इंटीग्रेशन है, केमिस्ट्री का है, बायो का है, सबका इंटीग्रेशन है। तो कौन कौन से प्रिंसिपल Biotechnology में यूज़ किए जाते हैं? The first is called genetic engineering. तो जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है? The technique to alter the chemistry of genetic material either the DNA और आरएनए। हमने उसे उसके ऑर्गेनिज्म के अंदर घुस के डीएनए और आरएनए के जेनेटिक मटेरियल को मैनिपुलेट कर दिया है, चेंज कर दिया है, जिससे हम फिनोटाइप और जीनोटाइप में भी बदलाव कर सकते हैं, है ना। फिनोटाइप और जीनोटाइप में भी बदलाव कर सकते हैं, that's called genetic engineering. दूसरा है that is called bio processing engineering, या जो प्रोसेसिंग है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो भी हम प्रोडक्ट को बनाते हैं उसे हम प्योर फॉर्म में रखना चाहते हैं। तो maintenance the sterile microbial contamination free and the chemical engineering process of growth only the desired microorganism and eukaryotic cells, large quantity for the manufacture biological products like the antibiotic, vaccine, enzyme. तो जो भी हम प्रोडक्ट बनाएंगे उसे हम प्योर बनाएंगे, किसी से कॉन्टामिनेशन नहीं होगा। एलियन डीएनए का मतलब होता है कि जो हम बाहर से डीएनए हमने लिया है, आ, उसको हम अपने होस्ट के अंदर आ, डालेंगे तो alien DNA is linked with the origin of replication so that the alien piece of DNA is replicate and multiply itself in the host organism. वो मल्टीप्लाई होस्ट में कर सकता है। So it can be also called a cloning और making the multiple identical copy of the template DNA. Plasmid जो होता है बेसिकली बैक्टीरिया के अंदर पाया जाता है और ये प्लाज्मिड जो होता है डीएनए के पास रहता है, सेमी सर्कुलर होता है, सेमी ऑटोनोमस होता है, they can replicate inside the host. और जब हम इसे बाहर निकाल लेंगे बैक्टीरिया से और इसे एक वेक्टर की तरह इस्तेमाल करेंगे और इसे हम अगर होस्ट में डालेंगे तो वो रेप्लिकेट कर सकता है। तो plasmid is autonomous replicating circular extra chromosomal of DNA. Cutting the DNA at a specific location become possible with the discovery of molecular scissor is called restriction enzyme. अगर हमें मॉलिक्यूलर को कट करना है, मान लीजिए कि हमें कोई डिज़ायर जीन चाहिए, इंसुलिन का कोई डिज़ायर जीन है और इसको कट करना है, कहीं कहीं पे बीच बीच में कट करना है, तो इसके लिए हमें मॉलिक्यूलर सीजर की जरूरत पड़ती है and thus molecular scissor is called restriction enzyme. The cut the piece of DNA was then link with the plasmid DNA. अगर आपने का, काट दिया है तो यहाँ पे इसे डीएनए लाइगेज से जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको काटना पड़ेगा, काटने के लिए रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की जरूरत पड़ती है और जोड़ने के लिए डीएनए लाइगेज की जरूरत पड़ती है। This plasmid DNA is vector is transported a piece of DNA attached to it and this ability to multiply the copy of anti antibody resistance gene that is called E. coli was a cloning and uh, cloning and antibiotic resistance gene E. coli. Now the tools for tools for the recombinant DNA technique. Recombinant DNA technique is basically what कि हमने प्लाज्मिड निकाला, हमने कोई डिजायर जीन निकाला यानी एलियन डीएनए निकाला। एलियन डीएनए मान लीजिए वो इंसुलिन को कोड कर रहा है और हमें इंसुलिन बनाना है, तो हम क्या करेंगे कि इंसुलिन जीन को इस प्लाज्मिड के साथ जोड़ देंगे with the help of DNA ligase, और इसे जोड़ने के बाद इसे हम होस्ट के अंदर डालेंगे ताकि हमारा जो एलियन डीएनए है यानी इंसुलिन का जो जो जीन है वो मल्टीप्लाई कर सके उसके अंदर और हमें प्रोडक्ट मिल सके। And that's process called recombinant DNA technique. तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आपको पता है कि ये काटने में मदद करता है। तो first restriction endonuclease is hint second आया वो क्वेश्चन है, whose function is depend on the specific DNA nucleotide sequence was isolated and characterized by the 5 year later. Hint second is always cut the DNA molecules at particular point recognition with the specific sequence of 6 base pair. इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है कि हिंट सेकंड जो होता है और किस सारे 6 बेस पेयर से वो कर सकता है। Eco R I, the letter R is derived from the name the the strain, right? Eco is a E. coli. Roman number uh, first is the following the name indicate the order of the enzyme to be discovered. Restriction enzyme belong to the large classes of enzyme that is nucleases. Biomolecules में आपने पढ़ा होगा तो there is a uh, six category, उसमें न्यूक्लियसेस में ये आता है। There are the two kind of exonucleases, endonuclease. मान लीजिए ये डीएनए है, तो डीएनए के अगर बीच से काट दे तो that is called exonucleases, sorry endonucleases, और पेरिफेरी से काटे मतलब यहाँ से काटे तो that is called exonucleases. तो एक्सो का मतलब पेरिफेरी से, एंडो का मतलब बीच से। तो exonucleases remove the nucleotide from the end of the DNA molecules where the endonucleases cut the specific position within the DNA. Each restriction endonuclease recognize the specific palindromic sequence. Palindromic sequence का मतलब होता है कि ऐसा सीक्वेंस, ऐसा group of letter which is uh, when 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 we when we read uh, backward and uh, uh, forward, the meaning is same, that's Malayalam. So uh, palindromic sequence is a group of the letter to form the same word when we read forward and backward, that is Malayalam. तो जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम होता है इस पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस के बीच से थोड़ा सा आ, थोड़ा सा लेफ्ट और राइट काटता है, मतलब बीच से ही काटता है मान लीजिए। तो restriction enzyme cut the DNA strand little away from the centre, मतलब सेंटर से थोड़ा सा अलग हटके palindromic site but between the same two base pair of opposite strand. Restriction endonuclease are used to genetic engineering to form a recombinant molecules. Recombinant का मतलब सेम वैसा ही है कि जो हमें प्रोडक्ट की जरूरत होगी, and which compose of the DNA from the different sources or genome. When they cut the DNA of the same uh, uh, when they cut the DNA of the same restriction enzyme, the resultant DNA fragment has been the same kind of sticky end can be joined together and uh, by using the DNA ligase enzyme. So here is enzyme. Uh, you can appreciate how the recombinant DNA technique are developed. So let's suppose this is a foreign DNA और मान लीजिए इंसुलिन का डीएनए है and this is the vector. This one is a plasmid. Let's suppose this one is a plasmid. तो सबसे पहले रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस को यहाँ पे काटेंगे और ये कट क्रिएट हो जाएगा, और कटने के बाद यहाँ पे ये वाला इसको भी, इसके ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस डालेंगे और यहाँ से इसको इसे जोड़ेंगे with the help of DNA ligase enzyme. तो ये रिकॉम्बिनेंट बन गया और इसे हम होस्ट के अंदर डालेंगे ताकि हमारा जो फॉरेन डीएनए है, इंसुलिन है या रिलैक्सिन है या कोई भी चीज़ है, वो मल्टीप्लाई हो गया हमें लार्ज स्केल पे दे, दे सके। एक और प्रोसेस होता है that is called bioreactor. हम इस प्रोडक्ट को और मल्टीपल टाइम्स इन्हांस कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं with the help of bioreactor. तो separation and isolation of DNA fragment is the first step with the cutting the DNA at the restriction endonuclease enzyme in fragment of the DNA, and this fragment will separate by the technique is called gel electrophoresis. अब जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जब हम डालते हैं तो फ्रैगमेंट्स छोटे बड़े मीडियम साइज के कट जाते हैं ना, छोटे बड़े मीडियम साइज के कट जाते हैं, और उसको क्या होता है कि छोटे बड़े मीडियम साइज के कटते हैं तो उसको एक छोटे वाले फ्रेगमेंट एक साथ आए, बड़े वाले फ्रेगमेंट एक साथ आए, मीडियम वाले एक साथ आए, तो we we have a gel electrophoresis. Since the DNA fragment is negative charge molecules, they can be separated by the facing them move toward the anode under the electric field through the medium called matrix. So nowadays the most commonly uh, Matrix is a natural polymer which is extracted from the seaweeds. DNA fragment separated, resolved according to their size through the sieving effect, provided agarose gel, और इससे क्वेश्चन आया हुआ है। Hence the smaller fragment size, the faster its movement, and that's called gel electrophoresis. After the separation of fragments, uh, we can stain with the help of ethidium bromide, and after the staining, uh, uh, we can, uh, separate it. The, that's process called elutions. So the separated DNA fragment can be visualized after the staining the DNA with the compound known as ethidium bromide, followed by the UV radiation, and this is very very important. Bright, bright orange color का बैंड दिखाई देने लगेगा and, uh, uh, UV light के अंदर। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो this is a method of gel electrophoresis, and this, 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 this is, this will be separated on the basis of charge, on the basis of size. Now the cloning vector. Plasmid और क्लोनिंग वेक्टर का मतलब ये होता है कि जिसके ऊपर हम अपना जीन डालें, है ना। जैसे अभी हमने देखा कि बैक्टीरिया के अंदर प्लाज्मिड होता है और प्लाज्मिड को काट के उसके ऊपर हम फॉरेन डीएनए डालेंगे, बट uh, ये हमेशा सही नहीं होता है। तो हम क्लोनिंग वेक्टर को हम जेनेटिकली इंजीनियरिंग से हमने बनाया, एंड दैट्स कॉल्ड हमने बनाया है। और uh, वैसे तो क्लोनिंग वेक्टर प्लाज्मिड यूज़ हो सकता है, बैक्टीरियोफेज यूज़ हो सकता है, बट बैक्टीरियोफेज को ज़्यादातर यूज़ नहीं कर सकते हैं। एक कॉपी नंबर होता है, कॉपी नंबर का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी वेक्टर होस्ट के अंदर कितना ज़्यादा मल्टीप्लाई कर सके, तो ज़्यादा वो मल्टीप्लाई करेगा तो हमारा प्रोडक्ट भी मल्टीप्लाई होगा, बट ये ज़रूरी नहीं है कि आप ज़्यादा के चक्कर में आपकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। तो bacteriophage, because they are high copy number, have a very high copy number their genome within the bacterial cell. So vector use at the present engineering in such a way that help to easy linking of foreign DNA and selection of recombinant from the non-recombinant. यहाँ पे आपको समझना चाहिए कि what is a recombinant and what is a non-recombinant. Recombinant का मतलब होता है द डिजायर वन, जिसकी जरूरत है हमें, जो हमारा प्रोडक्ट है, रियल ओरिजिनल प्रोडक्ट है। और नॉन रिकॉम्बिनेंट जो कि जो जरूरत नहीं, क्योंकि जीन के अंदर बहुत सारे और भी कैरेक्टर होते हैं, तो हमारा प्रोडक्ट पूर्ण रूप से बेहतर नहीं बन पाता है, तो that is called non recombinant, जो हमें डिजायर नहीं है। तो following are the feature that required for the facilitate the cloning into the vector, and that first is called origin of replication. अब हमारा क्लोनिंग वेक्टर है और क्लोनिंग वेक्टर भी तो डीएनए ही है, तो हम हर जगह जोड़ नहीं सकते हैं, हमें वहीं जोड़ना चाहिए जहां पे ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन हो। So this is the sequence from the where the replication is start, and any piece of DNA when linked to the sequence can be made uh, replicated within the host cell. So selectable marker, selectable marker is basically helpful for the find out कि uh, the reality, मतलब कि जो जो हमारा रियल प्रोडक्ट है या नहीं है, रिकॉम्बिनेंट है या नहीं है। So addition to the ori, the vector required a selectable marker which help to identify and eliminate the non-transformant. Non-transformant that is not required. Not required is what? Non-recombinant, है ना? Non-transformant is called non-recombinant and selectively permitting the growth of transformant जो हमें जरूरत है। तो transformation procedure through which the piece of DNA is introduced into the host bacterium. Cloning site के बारे में बात करें तो in order to link the alien DNA, alien DNA मतलब हमारा जीन, तो हमने जो प्लाज्मिड बनाया है तो हम अपने लालच में यहाँ पे भी जोड़ देंगे, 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 तो हम सोचेंगे कि हमारा प्रोडक्ट बहुत मल्टीपल टाइम बन जाए, बहुत ज़्यादा बन जाए, तो इससे प्रॉब्लम ये होगा कि हमारा जीन क्लोनिंग कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। तो यही है, in order to link the alien DNA, vector need to have a very few preferably single recognition site for the commonly used restriction enzyme, and presence of more than one recognition site within the vector will generate the several fragment will will complicate the gene cloning and ligate the DNA uh, at BAM HI at tetracycline resistance PBR322. So PBR322 is basically we are formed with the help of uh, with the help of uh, with the help of uh, genetic engineering, और जेनेटिक इंजीनियरिंग से हमने बनाया है। The recombinant plasmid will lose the tetracycline resistance gene due to the insertion of foreign DNA, but is still selected out the non-recombinant ones by plating the transformant on the tetracycline containing medium, and transformant growing on the ampicillin containing medium are transferred into the medium containing tetracycline. तो अलग-अलग मीडियम में डाल के देखेंगे कि इसमें कौन सा हमारा आ, आ, कौन सा हमारा ट्रांसफॉर्मेंट है जिसमें ट्रांसफॉर्मेंट प्रॉपरली ग्रोथ करे, उस मीडियम को हम सेलेक्ट करेंगे, right. So selection of recombinant is due to the inactivation of antibiotic is a cumbersome process, क्योंकि आप अगर इसे काटेंगे तो ये वाला पोर्शन जो है बीटा गैलेक्टोसाइडेज को कोड कर रहा था, तो अब तो ये हट गया और बीटा से गैलेक्टोसाइडेज हट गया, तो आपने किसी को जोड़ने के चक्कर में किसी को हटा रहे हैं, and that's called insertional inactivation. अगर आप कुछ चीज़ इंसर्ट कर रहे हैं तो कुछ चीज़ इनएक्टिव हो जा रही है, and what will be the inactivated, and this is the beta galactosidase. So therefore the alternate selectable marker is developed which differentiate recombinant and non-recombinant on the basis of ability to produce a color in the presence of chromogenic substance. तो ये तुरंत तुरंत अलग अलग प्लेट में डालने के बजाय हम एक ही प्लेट में डालेंगे और कलर के बेसिस पे पता लगा लेंगे कि हमारा जो चीज़ है वो बिल्कुल परफेक्ट है या नहीं है। तो presence of chromogenic substance give a blue colour, and if the plasmid of bacterium is not any insert and presence of of any insert or insertion and activation of beta galactosidase gene colonized do not produce any color and that's identify the recombinant gene. अगर हम डालने के बाद कोई भी कलर अगर ना आए तो हम समझ जाएंगे कि ये रिकॉम्बिनेंट चीज़ें हैं। Vector for the cloning gene plants and animals. Agrobacterium tumefaciens में प्रॉब्लम ये होता है कि इसके अंदर टीआई जीन होता है और टीआई जीन जो होता है ट्यूमर कॉज करता है। जैसे प्लांट में हम डालेंगे तो उसके अंदर ट्यूमर हो जाएगा। तो बट अगर हम उस प्लांट को जेनेटिकली मॉडिफाई करना चाहते हैं तो टीआई, अ, मतलब एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसेंस का प्लाज्मिड ही यूज करेंगे, बट इसे हमने जेनेटिकल इंजीनियरिंग से मॉडिफाई कर दिया, अब वो ट्यूमर कॉज नहीं करेगा। तो Agrobacterium tumefaciens pathogen is separate dicot plant is able to deliver the DNA is known as T DNA and transfer normal plant cell into the tumor and direct this tumor can produce the chemical required for the pathogen. Similarly, the retrovirus, retrovirus अगर हमें किसी एनिमल्स के अंदर डालना है तो रेट्रोवायरस का इस्तेमाल करते हैं, बट डिसआर्म्ड रेट्रोवायरस का इस्तेमाल करते हैं। Tumor inducing TI plasmid of Agrobacterium has now been modified into the cloning vector which is not more pathogenic plant but is still able to, uh, use the mechanism of delivery of gene of our interest into the variety of plant, और रेट्रोवायरस को भी हमने डिसआर्म कर दिया है। कॉम्पिटेंट होस्ट का मतलब होता है कि जिसके अंदर हम डालेंगे, कॉम्पिटेंट का मतलब लायक, तो उसको उस लायक बनाएंगे। So since DNA is a hydrophilic molecules cannot pass through the cell membrane, in order to face force the bacteria to take up the plasmid, the bacteria cell must first be competent, uh, to the DNA and done by the treating with the specific concentration of divalent cation such as the calcium. उसके ऊपर कैल्शियम डालेंगे तो छोटे-छोटे पोर्स क्रिएट हो जाएंगे और पोर्स के सहायता से अपने जीन को डाल सकते हैं। तो recombinant DNA can be forced in such, uh, cells by incubating the cells with the recombinant DNA followed by placing the 42 degree heat shock, और फिर से हम उसको बर्फ पे डालेंगे। इससे जो है उसकी, uh, वो आराम से कोई भी पैदा, कोई भी, अ, जीन को ले सकता है। They enable the bacteria to take the recombinant DNA. Micro injection भी कर सकते हैं। The DNA is directly injected into the nucleus of the animal cell. The cell are bombarded with a high velocity tungsten coated DNA and, uh, they are called biolistic और gene gun method. A process of recombinant DNA technique पांच मेथड यूज किए जाते हैं। The first is isolation of genetic material. सबसे पहले आप आइसोलेट करेंगे, अगर प्लांट से आपको करना है तो उसके सेल वॉल को काइटिन की मदद से हटाएंगे, है ना, बैक्टीरिया को लाइसोसोम से, सेलुलोज प्लांट से, काइटिनेज फंगस से, तब आपको प्योर डीएनए मिलेगा। आरएनए को हटाएंगे राइबोन्यूक्लियस से, whereas protein can be remove by the treatment of proteases. Purified DNA he obtain करेंगे और आपको चिल्ड एथेनॉल में, मतलब चिल्ड एथेनॉल में डालेंगे तो आपको एक सस्पेंशन की तरह दिखाई देगा। फिर डीएनए को स्पेसिफिक लोकेशन से कट करेंगे with the help of restriction enzyme. और अगर मान लीजिए कि आपका जीन बहुत कम है तो पीसीआर की मदद से उसे एम्पलीफाई करेंगे। So the enzyme extended primer using the nucleotide provided the reaction of gene-, uh, genomic DNA template, और इस पीसीआर में टैग पॉलीमरेज रहता है जो उसे एम्पलीफाई करने में मदद करेगा। The segment of DNA is amplify approximately 1 billion time and such repeated amplification is achieved by the, uh, uh, thermostable DNA polymerase isolated by the bacterium Thermus aquaticus Taq polymerase, right?
फिर आइसोलेट करने के बाद इसे इंसर्ट कर देंगे, है ना। इंसर्ट करने के बाद हम उससे फॉरेन बहुत सारे, अ, चीज़ जीन को निकाल सकते हैं। This type of culturing method produce the large biomass leading to the high yield of desirable product. तो अगर कम वॉल्यूम आपका बने तो उसे लार्ज वॉल्यूम में कन्वर्ट करने के लिए बायोरिएक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। To produce a large quantity there is development of bioreactor where the large volume of, uh, 100 to 1000 litre of culture can be process was required. The bio, bio, uh, reactor can be thought to be vessels in, in, in which, uh, now a material can be biologically converted and a specific product can be enzyme using micro plant. बहुत सारे चीज़ें यूज करते हैं। Bioreactor provide the optimum condition for the achieving the desired product, providing the optimum growth, temperature, substrate, salt, vitamin, oxygen, and most commonly bioreactor is stirred type. ये stirred type आप देख पा रहे हैं। बायोरिएक्टर जो है इसके अंदर एजिटेशन सिस्टम होता है, ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम होता है, foam control system, temperature control system, pH control system, ये सारा होता है जो इसको ज़रूरत के लिए होता है। Now the downstream process, जो भी हमने प्रोडक्ट बनाया है उसको प्रॉपर तरीके से सेपरेट करेंगे, प्यूरिफाई करेंगे and collectively refers at the downstream process the product has been formulated to the suitable preservative. Such formulation undergo the clinical trial in case you, uh, made a drugs and strict quality and control testing is required for this. Downstream process and quality control is vary होता है एक प्रोडक्ट से दूसरे प्रोडक्ट के लिए, ठीक है। And that's all. Thank you so much.